Hello guys, welcome back to our YouTube channel. तो इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे class 10th का maths NCERT chapter number 13 surface area and volume, जिसकी एक्सरसाइज 13.1 का क्वेश्चन नंबर 6। क्वेश्चन नंबर 6 है हमारे पास, a medicine capsule is in the shape of a cylinder with two hemisphere stuck to each of its ends. The length of the entire capsule is 14 mm and the diameter of the capsule is 5 mm. Find its surface area. देखिए यहाँ पर आपको दिया हुआ एक कैप्सूल, कैप्सूल के लिए कहा गया है, फिगर आपको गिवन है यहाँ पर। तो ये देखिए कैप्सूल है और इस कैप्सूल के अंदर आपका क्या है भाई, 14 mm जो है वो क्या है, लेंथ ऑफ एंटायर कैप्सूल। पूरे कैप्सूल का लेंथ आपको 14 mm दिया हुआ है। क्लियर है बात, ठीक है। और डायमीटर आपको दिया हुआ है, ये देखिए डायमीटर, डायमीटर आपको, डायमीटर क्या होगा, यहाँ से लेके यहाँ तक ही होगा डायमीटर ऑफ हेमिस्फेरिकल पार्ट या डायमीटर ऑफ कैप्सूल आप बोल सकते हो। तो डायमीटर ऑफ कैप्सूल जो होगा वही होगा। अभी जो कैप्सूल बना हुआ है वो किससे बना हुआ है, ये बना हुआ है सिलेंड्रिकल पार्ट और हेमिस्फेरिकल पार्ट। सिलेंडर पार्ट तो ये रहा, देखो मैं आपको बताता हूँ, सिलेंडर पार्ट तो यहाँ से लेके यहाँ तक, यहाँ तक है, है यहाँ तक, ठीक है। ये इस टाइप से हमारा सिलेंड्रिकल पार्ट है, ठीक है, ये ऐसे होगा, ठीक है, इस टाइप से ये सिलेंड्रिकल पार्ट हो गया। और यहाँ पर जो एंड है, यहाँ पर हमारा बन रहा है हेमिस्फेयर, ये देखिए हेमिस्फेयर बन रहा है, ठीक है। ये दोनों एंड पे हमारा क्या बन रहा है, हेमिस्फेयर बन रहा है। दोनों एंड पे हमारा क्या बन रहा है, हेमिस्फेयर बन रहा है। क्लियर है? आपको क्या निकालना है, इस कैप्सूल का surface area फाइंड करना है। तो आप इमेजिन करो, देखो कैप्सूल है, कैप्सूल का surface area फाइंड करना है, तो एक तो सिलेंडर आ रहा है और दो एंड आ रहे हैं हमारे हेमिस्फेरिकल पार्ट, ठीक है। तो हमें एक तो सिलेंडर का क्या लेना होगा, कर्व surface area लेना होगा, टोटल surface area नहीं लेना होगा। टोटल में तो आपका ये, ये भी आ जाएगा, हमें सिर्फ कर्व surface area लेना है। क्लियर है? टोटल अगर ले लोगे तो टोटल में तो आपका ये वाला पार्ट भी आ जाएगा, टॉप एंड बेस भी आ जाएगा, नहीं, हमें सिर्फ कर्व surface area लेना है सिलेंडर का। सिमिलरली हमें क्या लेना है, हेमिस्फेयर का भी सी एस ए ही लेना है, टी एस ए नहीं लेना है। हेमिस्फेयर का भी हमें क्या लेना होगा, सिर्फ ये वाले पार्ट, ये वाले पार्ट जो उभरे हुए पार्ट होते हैं ना, ये वाले जो आपको दिख रहा है ऐसा कैप्सूल का जो उभरा हुआ पार्ट है, वो आपको लेना है। ये क्या होगा हमारा, ये भी सी एस ए होगा, तो C S A of hemisphere हमें लेने होंगे, लेकिन दो हमें, हमें लेने होंगे। ये देखिए ये एक है और ये एक है, तो टू हेमिस्फेयर के सी एस ए हमें लेने होंगे। इनको दोनों को हम कंबाइन करेंगे तो हमारा टी एस ए ऑफ क्या आ जाएगा, कैप्सूल आ जाएगा। क्लियर बात, इस चीज़ को समझ गए। चलिए तो अब यहाँ पर रिक्वायरमेंट किसकी है सर, चलिए मैं इसको तो हटा देता हूँ, ठीक है, फिगर आपको क्लियर दिखना चाहिए। अब हमें रिक्वायरमेंट किसकी है सर, तो देखिए मैं अगर यहाँ पर सी एस ए ऑफ, ध्यान रखना, मैं अगर यहाँ पर, मैंने अभी आपको बताया सी एस ए ऑफ सिलेंडर हमें चाहिए, तो C S A of cylinder अगर लेता हूँ सर, तो यहाँ पर C S A of cylinder क्या होता है, टू पाई आर एच होता है या नहीं होता है, टू पाई आर एच। अब मेरे को रिक्वायरमेंट किसकी है सर, टू कांस्टेंट है यहाँ पर, फिक्स्ड है, पाई कांस्टेंट होता ही है, पाई की वैल्यू होती है। सर मुझे रेडियस और हाइट की रिक्वायरमेंट है, सर मुझे रेडियस और हाइट की रिक्वायरमेंट है, तो रेडियस तो बेटा यहाँ पर आपको गिवन है, रेडियस आपको गिवन है क्या, इस सिलेंडर की जो रेडियस होगी वो गिवन है, क्योंकि आपको डायमीटर गिवन है। डायमीटर अगर 5 एम एम है तो रेडियस क्या हो जाएगी बेटा, रेडियस हो जाएगी फाइव अपॉइंट टू।
क्लियर है बात? रेडियस जो होती है डायमीटर की हाफ होती है, तो हम रेडियस तो निकाल सकते हैं, यहाँ पर गिवन है आपको डायमीटर, तो उससे चलिए। और हाइट एच क्या होगी? एच होगी इसकी लेंथ ऑफ कैप्सूल, ये जो होगी ना यहाँ से लेके यहाँ तक, ये सिलेंडर की हाइट होगी। क्लियर है बात? अब देखो यहाँ पर इस क्वेश्चन के अंदर पूरी कैप्सूल की लेंथ आपको दी हुई है 14 एम एम, आपको सिलेंडर की लेंथ नहीं दी हुई है, सिलेंडर की हाइट नहीं दी हुई है। तो सिलेंडर की हाइट क्या करनी होगी आपको, निकालनी होगी। कैसे निकालेंगे तो आप लॉजिक लगाइए कि सर एक बात बताइए, पूरी अगर 14 एम एम है, मैं ये वाला पार्ट यहाँ से लेके ये वाला पार्ट और यहाँ से लेके ये वाला पार्ट अगर मैं रिड्यूस कर दूँ तो रिमेनिंग पार्ट जो बचेगा वो सर यहाँ से लेके यहाँ तक ही तो बचेगा, और हमें रिक्वायरमेंट भी इसकी है। मैंने कहा बिल्कुल सही है। तो यहाँ से एक बात बताइए, यहाँ से लेके ये वाला पार्ट क्या होगा? तो आप खुद लॉजिक लगाइए कि ये जो पार्ट होगा ये सर रेडियस है, ये सर यहाँ से लेके यहाँ तक तो रेडियस है। तो रेडियस क्या होगी? रेडियस होती है हमारी डायमीटर के हाफ, तो डायमीटर तो आपको गिवन है फाइव एम एम, तो रेडियस हो जाएगी इसकी फाइव अपॉन टू, तो फाइव अपॉन टू तो ये, और यहाँ पर भी सिमिलर रेडियस होगी तो ये फाइव अपॉन टू, तो फाइव अपॉन टू और फाइव अपॉन टू जब लेस होगा तो फाइव अपॉन टू की वैल्यू क्या आती है? Two point five. Five upon two को जब सॉल्व करोगे तो टू पॉइंट फाइव आएगा, टू पॉइंट फाइव इधर, टू पॉइंट फाइव इधर रिड्यूस होगा, तो two point five plus two point five कितना होता है? फाइव होता है। तो टोटल फाइव रिड्यूस करके हमारा क्या आ जाएगा, फोर्टीन में से जब आप पूरी टोटल लेंथ जो है कैप्सूल की, इसमें से अगर आप फाइव लेस कर दोगे तो लेंथ ऑफ सिलेंडर आएगी या नहीं आएगी, हाइट ऑफ सिलेंडर आएगी या नहीं आएगी, बिल्कुल आएगी। तो हम इस तरीके से यहाँ पर इस क्वेश्चन को करने वाले हैं, ठीक है। तो सी एस ए ऑफ सिलेंडर का हो जाएगा हमारा, मैंने बता दिया आपको क्या क्या लेना है, रेडियस निकालनी, हाइट निकालनी, तो रेडियस तो गिवन है ही, लेकिन हाइट आपको निकालनी होगी इस तरीके से, ठीक है। फिर हम लेंगे इसके हेमिस्फेरिकल पार्ट को, हेमिस्फेयर का भी हमारे को सी एस ए निकालना, तो C S A of hemisphere क्या होता है, C S A of hemisphere actually में क्या है, जब अपन इस, इस टाइप के क्वेश्चंस को जब इस तरीके से करते हैं कि भाई हमें रिक्वायरमेंट किसकी है, तो बहुत क्लैरिटी आ जाती है क्वेश्चन में, कहीं पर भी गलती होने के चांसेस नहीं होते, एक्यूरेट आंसर्स निकलते हैं। तो C S A of hemisphere हमें अगर निकालना है तो C S A of hemisphere होता है हमारा टू पाई आर स्क्वायर होता है। अब टू कांस्टेंट है, यहाँ पर फिक्स्ड है, पाई कांस्टेंट होता है, ये वैल्यू रखनी। आर की रिक्वायरमेंट है आर स्क्वायर, तो आर स्क्वायर तो आपको पता ही है, रेडियस जो होगा वो तो रेडियस तो यहाँ पर गिवन है आपको हेमिस्फेयर की, तो यहाँ पर तो आपको कुछ निकालने की जरूरत नहीं है। तो कुल मिला के आपको किसकी कैलकुलेशन करनी, इस सिलेंडर की हाइट की कैलकुलेशन करनी, ये आपको निकालना होगा। चलिए निकालते हैं कैसे करना है। तो यहाँ पर हमें जो भी गिवन है बेटा वो सब अपने को लिख लेना है। तो यहाँ पर आपको क्या गिवन है, एक तो आपको गिवन है, क्या गिवन है आपको, आपको गिवन है डायमीटर। डायमीटर किसकी, आपको डायमीटर गिवन है कैप्सूल की, तो diameter of capsule is equals to five M M, ये आपको गिवन है। देखो अगर diameter of capsule five M M given है तो इससे हम क्या निकाल सकते हैं, हम निकाल सकते हैं रेडियस।
रेडियस ऑफ किसकी, हेमिस्फेरिकल और सिलेंडर दोनों की रेडियस सेम ही होगी, तो रेडियस ऑफ सिलेंड्रिकल पार्ट हम लिख सकते हैं, क्योंकि पहले हम सिलेंडर का कर रहे हैं, cylindrical part is equals to क्या हो जाएगी, फाइव अपॉन टू। क्लियर है, फाइव अपॉन टू को जब हम सॉल्व करेंगे तो टू पॉइंट फाइव एम एम, ठीक है, ये आ गया हमारा। चलिए रेडियस ऑफ सिलेंड्रिकल पार्ट आ गई। अब हमें क्या करना है, अब हमें करना है, देखिए यहाँ पर लेंथ निकाल लेते हैं, लेंथ की कैलकुलेशन कर लेते हैं। तो length of cylindrical part, cylindrical part is equals to length क्या हो जाएगी हमारी, फोर्टीन टोटल लेंथ है, फोर्टीन में से माइनस कर देंगे इधर का टू पॉइंट फाइव और इधर का टू पॉइंट फाइव, तो टू पॉइंट फाइव प्लस टू पॉइंट फाइव ये टोटल हमारे को माइनस करना है, तो फोर्टीन माइनस फाइव कितना हो जाएगा हमारा, नाइन एम एम। तो नाइन एम एम हमारी क्या आ गई, length of cylindrical part. Clear है। चलिए अब देखिए यहाँ पर रेडियस जो होगी सिलेंड्रिकल पार्ट की टू पॉइंट फाइव एम एम है, ठीक है, और रेडियस जो हेमिस्फेयर की होगी वो भी यही होगी, तो हम लिख सकते हैं radius of hemispherical part, hemispherical part वो भी क्या होगी हमारी टू पॉइंट फाइव एम एम ही होगी। क्लियर है। चलिए अब निकाल लेते हैं surface area ऑफ, अ, पूरा कैप्सूल का, ठीक है। तो surface, surface area of capsule ये क्या होगा, तो surface area of capsule होगा सर, मैंने अभी आपको बताया क्या, हम ले रहे हैं सी एस ए, किसका, सिलेंडर का, तो C S A of cylinder plus hemispherical end, तो टू, दो हेमिस्फेरिकल एंड है, तो two into C S A of hemisphere. बताओ निकलेगा या नहीं निकलेगा, तो C S A of cylinder plus two into C S A of hemisphere का, यहाँ पे सिलेंड्रिकल पार्ट आप लिख लेना और हेमिस्फेरिकल पार्ट लिख लेना। चलिए तो C S A of hemisphere क्या, C S A of cylinder क्या होता है, अभी मैंने आपको बताया था, यहाँ पर देखिए टू पाई आर एच, तो टू पाई आर एच होता है plus two into C S A of hemisphere क्या होता है, तो टू इंटू हेमिस्फेयर क्या होता है, two pi R square, two pi R square, ठीक है। तो टू पाई आर एच तो हमें लिख लेना है ऐसे ही, plus two into two pi R square कितना हो जाएगा, फोर पाई आर स्क्वायर होगा या नहीं होगा, बिल्कुल होगा। अब देखिए यहाँ पर मैं आपको कैलकुलेशन सिखा रहा हूँ कैसे कैलकुलेट करेंगे। यहाँ पर हम क्या करते हैं, यहाँ पर कॉमन ले लेते हैं, सबसे पहली बात ले सकते हैं कॉमन, बिल्कुल ले सकते हैं। टू पाई आर कॉमन आ रहा है यहाँ पर, टू पाई आर कॉमन आ रहा है, तो रिमेनिंग यहाँ पर क्या बच रहा है, एच प्लस यहाँ पर क्या बच रहा है, फोर आर बच रहा है। चलिए अब देखिए यहाँ पर अब पुट कर लेते हैं वैल्यू, तो two into twenty two upon seven into radius, radius क्या गिवन है यहाँ पर फाइव अपॉन टू, ठीक है, फाइव अपॉन टू या टू पॉइंट फाइव पूरा आप लिख सकते हो, फाइव अपॉन टू ज़्यादा अच्छा रहेगा डेसिमल की बजाय, ठीक है। और एच कितना है भाई, एच गिवन है यहाँ पर लेंथ जो हमने निकाली है nine plus four into radius कितना गिवन है, रेडियस फिर से हमारा टू पॉइंट फाइव आप यहाँ पर लिख सकते हो, रेडियस two point five, five upon two नहीं लिखेंगे, टू पॉइंट फाइव लिख देंगे, ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। चलिए अब क्या करते हैं यहाँ पर, सही है बिल्कुल, कोई दिक्कत नहीं, फोर इंटू रेडियस जो, सॉरी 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 यहाँ पर टू आएगा, यहाँ पे टू कॉमन लिया था ना, टू पाई कॉमन लिया था, टू टू जा फोर, तो यहाँ पर टू कॉमन आएगा। यहाँ भैया गलती हो जाती है, अभी परेशानी आ जाती है आंसर निकालने में, एकदम से ध्यान चल गया। चलो यहाँ पर आएगा टू, ठीक है, और तो ठीक है, हाँ ठीक है। चलो अब आ जाओ यहाँ पर, आ जाओ, यहाँ कर रहा हूँ मैं। देखो टू से ये कितने टाइम्स जाएगा, इलेवन टाइम्स। बताओ जाएगा या नहीं जाएगा, कोई परेशानी इसमें? बिल्कुल जाएगा, ठीक है। और कुछ जा रहा है यहाँ पर? नहीं, और तो कुछ नहीं जा रहा है। टू पाई आर, ठीक है, रेडियस हमने ले ली, और आपका कुछ भी नहीं जा रहा है यहाँ पर। यहाँ कर लेते हैं अब ग्यारह दूना बाईस, बाईस पंजे एक सौ दस डिवाइडेड बाय यहाँ पर रिमेनिंग रहा सेवन इंटू नौ प्लस दो इंटू ढाई, देखो ढाई इंटू दो करेंगे तो पाँच आएगा, पच्चीस दूना पचास, तो ढाई से इंटू टू करेंगे तो फाइव आएगा, फाइव प्लस नाइन करेंगे तो फोर्टीन आएगा, आ गया। चलिए कैलकुलेशन ईजी हो गई, सेवन टू या फोर्टीन, एक सौ दस इंटू दो करेंगे तो कितना आ जाएगा, दो सौ बीस, दो सौ बीस। अब देखिए ये क्या निकाला हमने, surface area निकाला है। यहाँ पर यूनिट क्या चल रही है, एम एम चल रही है, तो जो surface area निकलेगा वो स्क्वायर यूनिट में निकलता है, तो एम एम स्क्वायर। क्लियर है। तो स्टेटमेंट के तौर पर आप क्या लिख सकते हो बेटा, hence the surface area of capsule, area of capsule is 220 metre M M square, millimetre square, 220 M M square unit. Clear है। इस तरीके से इस क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है। बहुत ही आसान है, सिर्फ कैप्सूल है तो आपको इमेजिन करना है, सिर्फ कैप्सूल है, कैप्सूल के हेमिस्फेरिकल एंड है, तो हमें सिंपल सी बात है सी एस ए ऑफ सिलेंडर लेना होगा, C S A of hemispherical part लेना होगा, कंबाइन कर देना है, देन हमारा पूरा एक कैप्सूल का टोटल surface area आ जाएगा। बस इतना सा इस क्वेश्चन के अंदर दिया हुआ था। बस ये आपको ध्यान रखना है, इसकी लेंथ आपको यहाँ पर निकालनी है, है ना। यहाँ पर बच्चा गलती करता है कि पूरी यहाँ पर लेंथ जो एच है ना, यहाँ पर 14 लिख के आ जाएगा, नहीं वो गलत है, वो गलत है क्योंकि सिलेंड्रिकल पार्ट की लेंथ नहीं है, ये पूरे कैप्सूल की लेंथ है, आपको सिलेंड्रिकल पार्ट की लेंथ निकालनी होगी। क्लियर, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। Thank you so much.